हेलो फूडीज़, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ एक बहुत ही यूनिक और tasty snack की रेसिपी लेकर आए हैं। ये जो रेसिपी है पाँच से सात मिनट में आप इसे बनाकर रेडी कर लोगे और बहुत ही ज़्यादा ये मज़ेदार होती है और आप एक बार बनाओगे आपके घर में सबको ये पसंद भी आएगी। तो इसे बनाने के लिए हमने दो उबले हुए आलू लिए हैं, इनको हमने ग्रेट कर लेना है। यहाँ मैश नहीं करेंगे, ग्रेट करेंगे। इसके अंदर नमक डाल लेते हैं। नमक हमने यहाँ पे एक छोटा चम्मच डाला है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। यहाँ पे इसके अंदर डाल देते हैं काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च का पाउडर हमने डाला है वन फोर्थ टी स्पून के बराबर। अब इसके अंदर डालेंगे हम रेड चिली पाउडर। ये मैंने डाला है आधा चम्मच से थोड़ा कम, वो आप स्पाइस देख के डालें। यहाँ पे हमने भुना हुआ जीरा का पाउडर डाल देना है एक छोटा चम्मच। और अब हम इसके अंदर डालेंगे चाट मसाला। चाट मसाला एक छोटा चम्मच डाल देते हैं। और यहाँ पे मैंने ये एक स्पेशल मसाला बनाया है, अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो आप हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ये है परांठा मसाला। तो ये बहुत ही टेस्टी मसाला होता है। इसमें मैंने बहुत तरह के इंग्रेडिएंट डाल के इसको पीस के डाल मतलब इसके अंदर डालना है। तो इसका जो टेस्ट है बहुत ही ज़बरदस्त होता है। अगर आपके पास नहीं है तो इसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो आप हमें एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसको डालने से किसी भी परांठे का, किसी भी स्नैक का टेस्ट डबल हो जाता है। तो इसको मैंने इसके अंदर डाल दिया है, एक छोटा चम्मच इसके अंदर डालेंगे। अब हम इसके अंदर डालेंगे एक कटी हुई हरी मिर्च, इसको मैंने बिल्कुल बारीक चॉप करके डाला है। और यहाँ पे अरारोट डालेंगे। ये हमने दो चम्मच कॉर्नफ्लावर लिया है, इसको डालने से इसमें बाइंडिंग अच्छी आएगी। और थोड़ा सा धनिया लिया है, धनिया के लीफ आपने अच्छी तरह चॉप करके इसके अंदर डालने हैं। अब हम इसको अच्छी तरह मैश करके मिक्स कर लेंगे। तो देखिए फिलिंग हमारी बनकर तैयार हो गई है। फिलिंग में किसी तरह की भी कोई गुठली नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल मुलायम फिलिंग हम बनाएंगे। यहाँ पे हम एक कप मैदा ले लेते हैं एक बाउल में, और अब इसके अंदर डालेंगे नमक आधा चम्मच और अजवाइन आधा छोटा चम्मच, और थोड़ा सा ऑयल डाल लेंगे इसके अंदर। ऑयल के आप इसके अंदर दो से तीन चम्मच डाल लीजिए। और इसको अब आपने मिक्स नहीं करना है बहुत अच्छी तरह, बस इसको डायरेक्टली आटे को गूंद लेना है। हल्का सा मिक्स करके इसको डो को हम बनाएंगे। कई बार हम इसको मोयन को अच्छी तरह मिक्स करते हैं तो इसमें क्रिस्प ज़्यादा आ जाता है, वो चीज़ हमने नहीं करनी है। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका बिल्कुल टाइट डो हमने लगा लेना है। तो लीजिए डो हमारा लग चुका है। डो को मैंने बहुत अच्छी तरह नीट किया है तीन से चार मिनट के लिए। इसके दो पोर्शन हम निकाल लेते हैं, बराबर के दो पोर्शन निकाल कर इसको हमने बेल लेना है।
इसको हमने एकदम पतला बेलना है, मोटा बिल्कुल नहीं बेलेंगे। मैं इस तरह प्लेटफॉर्म के ऊपर इसको बेल लेती हूँ। मुझे ये थोड़ा सा प्लेटफॉर्म छोटा लग रहा है, लेकिन पहले थोड़ा सा बेलते हैं, उसके बाद हम डायरेक्टली बड़े प्लेटफॉर्म पे इसको उतार लेंगे। थोड़ा सा इसको पहले बेलते हैं और इसकी जो शीट है बिल्कुल पतली आपने बनानी है। देखिए मैंने इसको पतली को पतली शीट में बना लिया है। इसके बिल्कुल सेंटर में एक छोटा सा बाउल, कोई भी कटोरी रख लीजिए इस तरह छोटी सी, और अगर ग्लास है कोई छोटा सा वो रख सकते हैं। और फिलिंग को आपने इस तरह साइडों में स्प्रेड कर देना है। तभी मैंने बोला था कि इसके अंदर कोई भी लम्स वगैरह नहीं होने चाहिए फिलिंग के अंदर, क्योंकि अगर हम लम्स में फैलाएँगे तो वो अच्छी तरह फैलेगी नहीं। इसको हम चम्मच से अच्छी तरह फैला देते हैं। अब कटोरी को यहाँ से हटा देंगे। अब हम इस तरह नाइफ़ की हेल्प से इसको कट करेंगे। फिलिंग को मैं अच्छी तरह सेट कर देती हूँ और बीच वाले हिस्से में हमने पानी लगाना है, वो बाद में लगाएँगे। यहाँ पे हम इसके छोटे छोटे पीसेस निकालेंगे। पहले हमने सेंटर से कट कर दिया, फिर दोबारा इस तरह कट किया। अब हम ऐसे ही कट करते जाएँगे, बिल्कुल बारीक पतली इसकी स्ट्रिप्स निकल जाएँगी, तब तक हमने इसको कट करना है। तो अब देखिए जब ये हमने इसको कटिंग में कर लिया है, यहाँ पे अब इसको रोल करना शुरू करेंगे। कॉर्नर से हमने इसको रोल करना है और बीच वाले हिस्से में आपने पानी ज़रूर लगाना है। बीच वाले हिस्से में पानी लगा लेंगे ताकि ये जो है थोड़ा सा इसमें जुड़ जाए। यहाँ पे इसको इस तरह जोड़ देंगे और लीजिए ये हमारा एक स्नैक बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह हमने सभी को रोल करना है। हल्का हल्का रोल करेंगे और घुमाते हुए आएँगे ऊपर तक और इस तरह हम हटा के ऊपर से दबा देंगे। लीजिए ये सारे स्नैक हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। इसको आप फ्रिज में भी रख सकते हो स्टोर करके काफ़ी दिनों के लिए, अगर आप अभी नहीं फ्राई करना चाहते हो। अगर आपने अभी इसको एंजॉय करना है तो ऑयल हमने गर्म कर लिया है और इसके अंदर इसको डाल देते हैं और इसी तरह बीच बीच में टर्न करते हुए इसको बिल्कुल गोल्डन क्रिस्प होने तक पकाएंगे, जब तक इसमें अच्छा सा कलर नहीं आ जाता है। तो देखिए बहुत ही बढ़िया सा इसमें कलर आ गया है। अब इसको निकाल लेते हैं। इसी तरह हमने सारे बैचेस अपने बना लेने हैं। ये जो स्नैक है बाखरबाड़ी की तरह बनता है और ये ऑयल को बिल्कुल भी अब्जॉर्ब नहीं करता है। आप इसे एक बार बनाकर देखिएगा, आपके घर में सबको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो देखिए कितने बढ़िया ये स्नैक हमारे बनकर तैयार हुए हैं। samosa तो नॉर्मली सभी घरों में बनता है, लेकिन आज समोसे वाली फीलिंग अलग से एक नए स्नैक में लेते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया, कितना क्रिस्पी और बिल्कुल अंदर से मुलायम ये हमारे स्नैक बनकर तैयार हुए हैं। आपको ये रेसिपी कैसी लगी है हमें बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। एक कमेंट आपका ज़रूर बनता है अगर आप हमें पसंद करते हैं। Thank you for watching.